हेलो गाइज, नमस्कार, मैं punyapratapsir स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel PS mind Masti पर। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम समझेंगे चतुर्भुज क्या है, चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं और चतुर्भुज से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट बिंदु जो एग्जाम में हर बार पूछे जा रहे हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो आइए मित्रों, जुड़ जाइए और यदि आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें। तो आइए मित्रों, डिस्कस करते हैं चतुर्भुज। चतुर्भुज से जितने भी बिंदु बनेंगे उनको हम आज इस टॉपिक में क्लियर कर लेंगे और समझते हुए चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अपनी पेन डायरी ज़रूर निकाल लें ताकि जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है उसको नोट कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो आइए समझते हैं चतुर्भुज। चतुर्भुज मतलब कि क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, तो चतुर्भुज क्या है इसको हम समझ लेते हैं। ठीक है दोस्तों, पहले मैं पेज ऐड कर लेता हूँ। चतुर्भुज, तो वैसे आप तो चतुर्भुज समझ, समझते ही हैं दोस्तों कि च-, जो चार बिंदुओं से बनी हुई आकृति होती है, चार भुजाओं से जो आकृति बनती है उसे हम क्या कहते हैं, चतुर्भुज कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जो चतुर्भुज होते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम समझ लेते हैं चतुर्भुज। चतुर्भुज तीन प्रकार के होते हैं दोस्तों। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। ठीक है, सबसे पहले कौन सा होता है? समचतुर्भुज। समचतुर्भुज। दूसरा होता है समानांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज। और तीसरा होता है समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए ना चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के, समचतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज और समलंब चतुर्भुज। ठीक है, देखते हैं समचतुर्भुज कौन है। समचतुर्भुज, ठीक है, तो समचतुर्भुज दोस्तों जिसकी चारों भुजाएं समान होती हैं, अर्थात हम वर्ग को हम क्या कह सकते हैं, समचतुर्भुज कह सकते हैं। तो समचतुर्भुज के चारों कोण और चारों भुजाएं कैसी होती हैं, बराबर होती हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे मान लो ए भुजा ए है तो ए भी ए रहेगी और ए भी ए रहेगी और ए भी ए, तो ये आपका हो जाएगा समचतुर्भुज। ठीक है दोस्तों, देखते हैं समानांतर चतुर्भुज या समांतर चतुर्भुज। ठीक है दोस्तों, समांतर चतुर्भुज, तो समांतर चतुर्भुज दोस्तों जिसकी आमने सामने की भुजाएं क्या हो, समांतर, बराबर हो। ठीक है, जैसे मान लो जे है तो ए भुजा बराबर है, ए भुजा बराबर है और ए भुजा बराबर, मतलब कि आमने सामने की जब भुजाएं क्या हो, बराबर हो, तो वो क्या हो जाएगा, समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम समझते हैं समलंब चतुर्भुज। यदि मान लो ये चार सेंटीमीटर है इसमें समांतर में तो ये चार होगी, यदि ये तीन है तो ये तीन होगी। ठीक है दोस्तों, ये समानांतर चतुर्भुज है। समलंब चतुर्भुज को देखते हैं। ठीक है, समलंब चतुर्भुज, समलंब, तो समलंब चतुर्भुज क्या है दोस्तों? इसमें क्या होता है दोस्तों, दो भुजाएँ समांतर होती हैं और दो असमांतर होती हैं। देखिए कैसी, मान लो ये आकृति है, तो दोस्तों देखिए जो ए आकृति है और ए आकृति ये कैसी है, असमांतर है, लेकिन जे आकृति और जे वाली आकृति कैसी है, समांतर है। ठीक है, तो आपको समलंब में याद रखना है कि दो भुजाएँ असमांतर होती हैं और दो समांतर होती हैं। ठीक है, असमांतर हैं ये। तो तीनों भुजा सॉरी तीनों चतुर्भुज में आप डिफरेंस समझ गए होंगे, मैंने आपको समझाया है जिस प्रकार। अब इससे जुड़े फैक्ट और देखते हैं, चलते हैं आगे। दोस्तों सबसे पहले हम वर्ग को ले लेते हैं। वर्ग भी एक चतुर्भुज है, वर्ग। ठीक है दोस्तों, वर्ग की मैं यहाँ आकृति बना देता हूँ, ये वर्ग है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हमने जैसे देखा कि वर्ग के चारों कोण कैसे होते हैं, बराबर होते हैं। इसमें एक विकर्ण डाल लेते हैं, ये विकर्ण है। तो सबसे पहले यह याद रखना कि वर्ग के चारों कोण कैसे होते हैं, 90 90 डिग्री के होते हैं। नब्बे नब्बे का जे होगा, नब्बे का जे होगा और नब्बे का जे और नब्बे का जे, सभी कोण नब्बे नब्बे के होंगे। ठीक है ना। और वर्ग के जो विकर्ण है, मान लो पहला विकर्ण ए स्क्वायर है, दूसरा भी ए स्क्वायर है, तो दोनों जुड़ जाएँगे। ठीक है ना, मतलब हम कह सकते हैं कि वर्ग का विकर्ण बराबर, वर्ग का विकर्ण बराबर, विकर्ण बराबर रूट के अंदर ए स्क्वायर ए स्क्वायर बराबर टू ए स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ए स्क्वायर बाहर निकाल सकते हैं, <clears throat> जब कोई अंदर वर्ग में हो तो उसको हम रूट से बाहर निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आ जाएगा ए रूट दो, <clears throat> सॉरी दोस्तों, तो वर्ग का विकर्ण क्या होता है, ए रूट दो। ठीक है दोस्तों, इसके बाद साथ में यह रखें, यह याद रखें कि जो वर्ग है या चतुर्भुज है उसकी जो चारों कोण होता है, होते हैं, उनके कोणों का जो योग होता है चारों कोणों का, वो 360 डिग्री होता है। कितना होता है दोस्तों, 360। देखो कैसे, 90 और 90 180 और 90 और 90 180, यदि दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल कितना होगा, 360 डिग्री। ठीक है, तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है। ठीक है दोस्तों, और वर्ग का विकर्ण हमने देख ली, देख लिया है ए रूट टू, कितना, ए रूट टू। चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट जानते हैं।
अब वर्ग का परिमाप देखते हैं दोस्तों, अभी वर्ग ही चल रहा है, ये वर्ग है, मान लो इसकी भुजा ए है, ए ए है, ए भी ए है और ए भी ए है, तो इसका जो परिमाप होता है दोस्तों, परिमाप, तो जो परिमाप होता है वो क्या होता है, चारों भुजाएँ जुड़ जाती हैं, A plus A plus A plus A, तो कितना हो जाएगा, फोर ए। अर्थात हम कह सकते हैं कि वर्ग का परिमाप फोर ए होता है। ए क्या है यहाँ पे, भुजा है, ए भुजा है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। तो वर्ग का परिमाप फोर ए, ठीक है। अब समझते हैं हम आयत को, ठीक है दोस्तों, आयत रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगल को समझते हैं। आयत, जैसा कि आप देख भी चुके हैं कि आयत की आमने सामने की भुजा कैसी होती हैं, बराबर होती हैं। तो ये क्या है, आयत होता है दोस्तों। आयत के भी चारों कोण कैसे होते हैं, बराबर होते हैं, अर्थात नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसकी बात करें हम यदि परिमाप की, तो देखिए आमने सामने की जब भुजाएँ बराबर होती हैं, मान लो ये लंबाई है और ये लंबाई, ये चौड़ाई, ये चौड़ाई, तो यहाँ पे two L plus two B, अर्थात टू कॉमा ले लेंगे तो यहाँ पे क्या निकलेगा, टू एल प्लस बी। अर्थात हम कह सकते हैं जो इसकी परिमाप होती है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, क्या है इसका परिमाप है। ठीक है दोस्तों, यदि इसकी क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। आयत का जो क्षेत्रफल होता है, क्या होता है, क्षेत्रफल, वो लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। ठीक है दोस्तों, परिमाप समझ गए, दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई और क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। ठीक है दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट फैक्ट समझते हैं। मान लो यदि किसी वर्ग में, किसमें दोस्तों, किसी वर्ग में या किसी चतुर्भुज में जब विकर्ण एक दूसरे को काटते हैं तो जो उन पे जो कोण बनते हैं दोस्तों वो हमेशा 90 डिग्री के बनते हैं। कितने के बनते हैं, 90 डिग्री के। ये आपको बात याद रखनी योग्य है कि यदि किसी चतुर्भुज में आपस में दो विकर्ण काटते हैं तो उससे जो बनने वाले कोण है वो कितने डिग्री के बनते हैं, 90 डिग्री के। ठीक है दोस्तों, यदि विकर्ण एक दूसरे को काटेंगे, विकर्ण एक दूसरे को काटेंगे काटेंगे तो कोण बनेगी कितने के दोस्तों? 90 डिग्री के, ठीक है। इससे जुड़ा एक और फैक्ट समझते हैं। मान लो कोई समचतुर्भुज है, क्या है? समचतुर्भुज है या समांतर चतुर्भुज बोल दें, समचतुर्भुज भी बोल सकते हैं, समांतर भी बोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसके जो विकर्ण काटेंगे ना आपस में, तो ये भी 90 डिग्री के ही कोण बनाएंगे। इसको भी साथ में याद रखना है कि समांतर चतुर्भुज भी यदि काटे तो उसके अंदर भी जो कोण बनेंगे वो भी कितने के बनेंगे? 90 डिग्री के बनेंगे, ठीक है दोस्तों। जो समचतुर्भुज होता है उसमें भी जब विकर्ण काटते हैं तो कोण 90 डिग्री का ही बनता है। और समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों? क्षेत्रफल और देख लेते हैं, समचतुर्भुज था, इसका क्षेत्रफल होता है एक बटे दो डी वन गुणे डी टू, ठीक है। डी वन और डी टू, डी क्या है? विकर्ण है, ठीक है, विकर्ण है। तो आज इतना ही इसमें क्लियर करते हैं दोस्तों। इसके आगे के जो बिंदु हैं वो नेक्स्ट वीडियो में मैं लेकर आऊँगा, तो आज इसको ही क्लियर आप सभी कर लें, ठीक है दोस्तों। तो आज मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आए होंगे। यदि समझ में आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लें और साथ में नीचे कमेंट्स बॉक्स है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करें दोस्तों। इससे मुझे पता चलता है कि मैं जो पढ़ाता हूँ वो कैसा पढ़ा रहा हूँ, इसका रिस्पॉन्स कैसे कैसा मिल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।